अगर आप भी सोने और चांदी में निवेश करने के लिए सोच रहे हैं तो ये खबर आपके लिए जरूरी है अगर आप भी सोने और चांदी की खरीदारी करने वाले हो या सोने में निवेश करना चाते हो तो आपके लिए काफी अच्छी खबर आ चुकी है दरसल सोने और चांदी की किम्त में गिराउट देखने को मिली है सोने का भाव सस्ता हो चुका है आप सभी को बता दे कि दिवाली से पहले सोनियों चांदी की किम्त में काफी अच्छी गिराउट आ चुकी है ऐसे में जान लेगे कि भारत में सोनियों चांदी का भाव कहां पर पहुच चुका है सोनियों चांदी की किम्त में कितनी गिराउट आ चुकी है 22 cat, 24 cat, 14 cat और 8 cat सोने का भाव कहां पर पहुच चुका है लेकिन इसे पहले आप सभी से प्यारा सा निवेदन है कि अभी तक आपने गोल्ड इंडिया को सबस्क्राइब नहीं किया तो तुरंती कर दे हम यहाँ पर रोजा ना सोने और चांदी के तासा और भाव देते रहते है वह अगर बात करें सोने और चांदी की किमतों के बार में तो यहाँ पर खबर है कि सोने चांदी के रेट में गिरावट जाने 10 क्राम गोल्ड कितना हुआ सस्ता जी हाँ सोने और चांदी की किम्तों की बात करें तो यहाँ पर 22 कैट और 24 कैट सोने के बाव है इसी के साथ में 14 कैट और 8 कैट सोने के बाव भी जानेंगे सबसे पहले तो बात कर लेते हैं 14 कैट सोने की किम्तों के बारे में तो आज 1 ग्राम पर 3438 रुपाई 8 ग्राम पर 27,502 रुपाई 10 ग्राम पर 34,378 रुपाई 100 ग्राम पर 3,43,776 रुपाई आज 14 कैट सोने का बाव पहुच चुका है वह अगर बात करें 18 कैट सोने की किम्तों के बारे में तो यहां पर 1 ग्राम पर 44,420 रुपाई 8 ग्राम पर 35,360 रुपाई 10 ग्राम पर 44,200 रुपाई 100 ग्राम पर 4,41,998 रुपाई आज 18 कैट सोने का बाव पहुच चुका है अगर आप सोना सस्ता खरीदना चाते हो यानि के सस्ती किम्तों पर खरीदना चाते हो तो आप 14 कैट और 18 कैट का सोना खरीद सकते हो यह 22 और 24 कैट से सस्ता सोना माना चाता है वह अगर 22 केट सोने की किमतों की बात करें तो यहाँ पर एक ग्राम पर 5,402 रुपाई आट ग्राम पर 43,218 रुपाई 10 ग्राम पर 54,22 रुपाई 100 ग्राम पर 5,402,19 रुपाई आज जो 22 केट सोने का भाव पहुच चुका है वह गर 24 केट सुद्ध सोने की किमतों की बात करें तो यहाँ पर एक गराम पर 5,893 रुपाई आट गराम पर 47,146 रुपाई दस गराम पर 58,933 रुपाई 100 गराम पर 5,89,330 रुपाई आज जी 24 केट सोने का बाव पहुँच चुका है इसी के साथ में आप सभी को बता दे कि यहाँ पर जो भी 22 केट, 24 केट, 14 केट और 8 केट सोने के बाव दिये गया है इनमें GST एड नहीं किया गया है तो जब भी आप सोने और चांदी की खरीदारी करेंगे तो वहाँ पर GST एड करके जो है वो सोने का बाव बताए जाएगा यहाँ पर बिना GST वाला सोने का बाव है वह अगर चांदी के किम्तों की बात करें तो यहाँ पर चांदी का बाव एक ग्राम पर 72 रुपए आट ग्राम पर 716 रुपए 100 ग्राम पर 7155 रुपए एक किलोग्राम चांदी का बाव 71,550 रुपए पर पहुच चुका है आज चांदी के बाव में भी काफी अची गिरावट आ चुकी है चांदी का बाव 72,000 से 71,550 तक आ चुका है इसलिके साथ मैं आप सभी को बता दे कि यहाँ पर बारत के बड़े सहरों के 22 कैट और 24 कैट सोने के भाव भी दिये गया है यहाँ पर आप जान सकते हो आपके राज्य के आपके सहर के सोने के भाव कहां पर पहुच चुक है उसके लिए आप हमारी वेबसाइट याने के weindynews.com पर जा सकते हो जिसके लिंक डिस्क्रिप्सम में दे दिये वहाँ पर आपको आपके सहर के सोने के भाव मिल जाएगे